अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है cmv test। इस टेस्ट को cytomegalovirus test भी कहा जाता है। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना topic CMV test। Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि cytomegalovirus क्या है। दरअसल में ये एक वायरस है और ये वायरस herpes viruses की फैमिली से ताल्लुक़ रखता है। वो लोग जो सेहतमंद होते हैं, जिनका इम्यून सिस्टम बहुत ज़बरदस्त होता है, तो ऐसे लोगों में अगर ये इन्फेक्शन हो भी जाए तो ऐसे लोगों में ये वायरस खामोश रहता है, लेटेंट रहता है और ऐसे सेहतमंद लोगों में कोई भी अलामात बीमारी की नहीं आती। वो लोग, वो मरीज़ जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, कम होता है, जैसे कि एड्स के मरीज़ होते हैं, तो ऐसे लोगों में बहुत ज़्यादा ख़तरा बढ़ जाता है कि ऐसे लोगों में इसका इन्फेक्शन हो जाए। इसके अलावा वो ख़वातीन जो हमल में हों, तो दौरान हमल अगर उनको इस cmv का इन्फेक्शन होता है तो वो बहुत आसानी से अपने बच्चों में इस इन्फेक्शन को ट्रांसफ़र कर सकती हैं और ऐसे बच्चों में जब ये इन्फेक्शन होता है तो वो कहलाता है congenital cytomegalovirus infection. और ऐसे बच्चों में बहुत ज़्यादा ख़तरा होता है कि उनका जो दिमाग है तो उसको डैमेज पहुंचाए ये वायरस। अभी बात करते हैं कि ये वायरस एक इंसान से दूसरे इंसान में कैसे मुंतकिल होता है। तो वो बीमार जिनमें ये वायरस मौजूद होता है तो वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से या रास्तों से इस वायरस को एक सेहतमंद इंसान में मुंतकिल कर सकते हैं। वो तरीक़े, वो रास्ते क्या हैं? तो वो हैं सेक्सुअल कांटेक्ट की वजह से, सीमन की वजह से, मुंह में मौजूद सलाइवा की वजह से, ब्लड ट्रांसफ्यूजन की मदद से, ऑर्गन ट्रांसप्लांट की वजह से। मरीज़ के यूरिन के साथ अगर कोई कांटेक्ट में आता है तो उससे भी ये सेहतमंद लोगों में मुंतकिल हो सकता है। माँ जिनको इस cmv का इन्फेक्शन होता है तो वो जब अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं तो उस दूध से भी ये वायरस ट्रांसफ़र हो सकता है। हमल के दौरान जो बच्चे माँ के पेट के अंदर होते हैं तो माँ और बच्चे के दरमियान एक ट्यूब का कांटेक्ट होता है जिसे प्लेसेंटा कहा जाता है, जिससे माँ से जो खून होता है तो उसमें जो न्यूट्रिएंट्स हैं, ऑक्सीजन जो है वो बच्चे में जाता है, तो उस प्लेसेंटा की वजह से भी ये वायरस जो है वो माँ से बच्चे में मुंतकिल हो सकता है। इसके अलावा जो मरीज़ के आंसू होते हैं तो उसमें भी ये वायरस हो सकता है और वो भी एक सेहतमंद बंदा जब उस आंसुओं के साथ कांटेक्ट में आता है, राबिते में आता है, तो ये वायरस आसानी से सेहतमंद बंदे में मुंतकिल हो सकता है। अभी बात करते हैं कि cytomegalovirus का इन्फेक्शन अगर जवानों में हो जाए, एडल्ट्स में हो जाए, तो इसकी अलामात क्या होंगी। यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि इस वायरस के जो अलामात होती हैं वो जवानों में इतनी शदीद नहीं होती। जो अलामात इनमें आ सकती हैं वो होती हैं कि मरीज़ को बुखार होता है, मरीज़ का जिस्म बहुत ज़्यादा थकता है, जिस्म के पूरे मसल्स में दर्द होता है, गले में दर्द होता है, मरीज़ की भूख बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और मरीज़ का जो वज़न है वो दिन ब दिन कम होता है। अभी बात करेंगे कि वो मरीज़ जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है या किसी बीमारी की वजह से उनका इम्यून सिस्टम सप्रेस हो जाता है, कम हो जाता है, तो ऐसे लोगों में इस CMV का इन्फेक्शन बहुत बुरे अलामात के साथ आ सकता है। तो वो अलामात होती हैं, मरीज़ को इंसेफेलाइटिस हो सकता है, मरीज़ अंधा हो सकता है, मरीज़ के गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में ज़ख़म पड़ सकते हैं, मरीज़ को झटके आ सकते हैं, मरीज़ को नमूनिया हो सकता है और ऐसे नमूनिया जिसमें ऑक्सीजन की मिकदार कम हो जाए या सांस लेने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी हो। मरीज़ का पेट ख़राब रहता है और जो मरीज़ है जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है तो इस वायरस की वजह से, इस वायरस के इन्फेक्शन की वजह से वो कोमा में भी जा सकता है। अभी बात करते हैं कि जो कंजेनिटल cytomegalovirus है तो इसका सिम्टम्स क्या होते हैं। मैं यहाँ पर आपको बताता चलूँ, वो माएँ जिनको हमल के दौरान ये वायरस उनके खून में आ जाता है, जिस्म में आ जाता है, तो ये वायरस बच्चों में मुंतकिल हो जाता है हमल के दौरान माँ के पेट के अंदर, और ऐसे बच्चों में जो इन्फेक्शन होता है तो उसे कहा जाता है congenital cytomegalovirus. और ऐसे बच्चों में जो अलामात हैं तो वो कुछ अलामात आ सकती हैं जो काफ़ी शदीद भी हो सकती हैं। वो अलामात हैं, बच्चे को पैदा होने के बाद उसके जिस्म में झटके का पैदा होना, पैदा होने के कुछ वक्त बाद बच्चों में सुनने की जो काबिलियत होती है वो ख़त्म हो सकती है, बच्चों का जो स्प्लीन है उसका साइज़ बढ़ सकता है जिसे स्प्लीनोमेगेली कहते हैं, बच्चों का जो लिवर है उसका साइज़ बढ़ सकता है जिसे हेपेटोमेगेली कहते हैं। बच्चे वक्त से पहले पैदा हो सकते हैं अगर माँ को कहीं ये इन्फेक्शन ताज़ा हुआ है हमल के दौरान। ऐसे बच्चों को नमूनिया हो सकता है, ऐसे बच्चों को जॉन्डिस यानी सादा यरकान जो है वो हो सकता है। और पचहत्तर फीसद बच्चे ऐसे भी हैं जिनको शायद जो ब्रेन डैमेज है वो हो जाए, यानी उनके जो दिमाग है उसको नुकसान पहुंचे। बात करते हैं कि CMV test की तशख़ीसी अहमियत क्या है। तो इस टेस्ट की मदद से हम ऐसे लोगों का पता लगा सकते हैं जो चाहते हैं कि वो अपना कोई ऑर्गन किसी बंदे को डोनेट करें, तो ऐसे डोनर्स में उनका ब्लड टेस्ट किया जाता है और देखा जाता है कि कहीं उनमें CMV का इन्फेक्शन तो नहीं है। या ऐसे डोनर्स का भी पता हम लगा सकते हैं जो कि ब्लड डोनेट करते हैं दूसरे लोगों को जो बीमार होते हैं, तो इन डोनर्स में इनके खून में देखा जाता है कि कहीं इन्हें CMV का इन्फेक्शन तो नहीं है, क्योंकि ख्वाह मख्वाह में ही एक दूसरे बंदे को ये इन्फेक्शन फिर हो सकता है। ऐसे लोग जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है तो डॉक्टर उनको कहता है कि आप जाकर अपना खून चेक करें, खून में टेस्ट करें CMV का, ताकि पता लगाया जा सके कि कहीं CMV का इन्फेक्शन तो मौजूद नहीं है। ये टेस्ट ऐसे बच्चों में भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है जिन पर शक होता है कि शायद उन्हें congenital CMV का इन्फेक्शन हो, तो उनमें भी ये टेस्ट किया जाता है। हामिला ख़वातीन में भी ये टेस्ट बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है ताकि पता लगाया जा सके कि कहीं उनको CMV का इन्फेक्शन तो नहीं है।
बात करते हैं कि cmv infection के लिए कौन से टेस्ट किए जाते हैं। तो वो ख़वातीन जो हामिला होती हैं या वो ख़वातीन जो इरादा रखती हैं कि वो बच्चा पैदा करें, तो उनके खून में आईजीएम और आईजीजी की एंटीबॉडी चेक की जाती है और इस मकसद के लिए एलाइज़ा का टेस्ट या आईसीटी मेथड किया जाता है, लेकिन सबसे बेस्ट एलाइज़ा मेथड है। तो अगर आईजीएम एंटीबॉडी पॉजिटिव आएगी तो इसका मतलब होगा कि ये इन्फेक्शन ताज़ा है, रीसेंट है, और अगर आईजीजी एंटीबॉडी पॉजिटिव आएगी तो इसका मतलब होगा कि माजी में कभी इन्फेक्शन हुआ था और ये इन्फेक्शन अभी रिकवर हो चुका है। हामिला ख़वातीन के पेट से एक फ्लूइड निकाला जाता है जिसे एमनियोटिक फ्लूइड कहा जाता है, तो वो निकाल कर उसका पीसीआर टेस्ट किया जाता है और देखा जाता है कि कहीं इसमें cytomegalovirus तो नहीं मौजूद। बच्चे पैदा होने के बाद जब उस पर डॉक्टर का शक होता है कि शायद इसे congenital cytomegalovirus का इन्फेक्शन हो, तो ऐसे बच्चों में जो स्टैंडर्ड टेस्ट है तो वो सलाइवा से या यूरिन से पीसीआर टेस्ट किया जाता है और सलाइवा और यूरिन में देखा जाता है कि cytomegalovirus तो कहीं मौजूद नहीं है। जो मरीज़ जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, कम हो चुका होता है, तो ऐसे मरीज़ों में इनका खून या प्लाज्मा चेक किया जाता है पीसीआर टेस्ट से कि कहीं इनमें cmv का वायरस तो मौजूद नहीं है। इसके अलावा हीम एग्लूटिनेशन का टेस्ट भी किया जा सकता है, सेल कल्चर भी किया जा सकता है और पेशेंट से टिश्यू का सैंपल लेकर उसका इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री का टेस्ट भी किया जा सकता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।